आइए अब अनिल जी से समझते हैं सोमवार के लिए बाजार पर क्या आपको स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए और बाजार को अहम संकेत कहां से मिलेंगे।
जून के महीने की शुरुआत से हम लगातार ये कह रहे हैं कि देखिए अब है ना आपको संकेत ग्लोबल मार्केट से मिलेंगे, क्योंकि अप्रैल और मई में हमने दो महीने भरपूर तेजी देखी है भारतीय बाजार में नतीजों के दम पर, वो हो गई। अब रिजल्ट सीजन है लेकिन बहुत हल्का फुल्का है, बड़े रिजल्ट्स है नहीं। मिड कैप्स के भी जो रिजल्ट्स है वो बैक बेंचर्स जो बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देते नहीं है, उस तरह के रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो आप पूरी तरह से निर्भर हैं बाहर के बाजारों पर। और बाहर के बाजारों में एक चीज़ जो साफ दिख रही है कि पिछले चार दिनों से अमेरिका के बाजार चूंकि कमज़ोर बंद हुए, उसका असर हमारे यहाँ भी पड़ा है। मेटल्स खासतौर से काफ़ी टूटे हैं जो ग्लोबली लिंक्ड है, लेकिन ऐसा लग रहा है कहीं कहीं मेटल शेयरों में भी अब रुकावट के संख्या गिरने की रुकावट आ रही है। अब और नहीं गिरेंगे, मतलब रुक रहे हैं, वो संकेत आ रहे हैं। अमेरिका में भी चार दिनों की गिरावट के बाद उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़ी रिकवरी आए। क्या होगा देखा जाएगा सोमवार को और अमेरिका के फ्यूचर्स क्या रहते हैं। लेकिन ओवरऑल यहाँ से एक जो शानदार रिकवरी दिखी है भारतीय बाजारों में, अब आपको दो तीन चीज़ों पर फोकस करना है। पहला तो ये कि जब तक 15,575 के नीचे निफ्टी बंद नहीं होता तब तक आपका ट्रेंड तेजी का है। और अब वापस 15,800, 825 के पार निकलकर निफ्टी बंद होता है तो आप लाइफ टाइम हाई भी बनाएंगे, 16,000 भी पहुंचेंगे और हो सकता है 16,200 तक की यात्रा फिर से करने की कोशिश करें आप निफ्टी पर। ये संकेत आते दिख रहे हैं। बैंक निफ्टी का जहां तक सवाल है, नो डाउट बैंक निफ्टी उतना मजबूत तो नहीं है जितना निफ्टी है, करेक्ट, लेकिन फिर भी बैंक निफ्टी भी कोशिश तो कर रहा था आज वापस से रिकवरी के। तो जब तक 34,400 के नीचे बंद ना हो तब तक फ्रेश कमजोरी नहीं है। और एक बार 35,000 के ऊपर बंद होने के बाद बैंक निफ्टी में भी थोड़ी मजबूती के संकेत फिर से आना शुरू होंगे। तो देखते हैं, मेक और ब्रेक हफ्ता है अगला। एक तो वायदा कारोबार की मंथली एक्सपायरी भी है, ग्लोबल मार्केट्स भी वॉलेटाइल काफ़ी है और करेक्शन काफ़ी कुछ होने के बाद ट्रेडर्स हो चुके हैं हल्के। तो अब देखते हैं अगले हफ्ते में क्या कुछ एक्शन बनता है। बेहद इंटरेस्टिंग हफ्ता रहेगा।